तो दोस्तों, आज हम आपके लिए सोशल मीडिया में सबसे ज़्यादा वायरल होने वाली फ्राई बिस्किट की एक ऐसी रेसिपी लेकर आए हैं और बनाने के बाद इसका टेस्ट कैसा लगता है वो भी बताएंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, पैन में हमें लेना है देसी घी और इसे गरम कर लेना है, लेकिन ज़्यादा गरम नहीं करना है। बस हल्का गरम करने के बाद हमें इसमें बिस्किट डालने हैं और एक बैच में जितने बिस्किट आए उतने ही डालिए और इसे फ्राई कीजिए। इसे ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, बस आधे से एक मिनट का ही समय लगता है इसे फ्राई करने के लिए। अगर आप तेज़ आंच पर इसे फ्राई करेंगे तो बिस्किट जल जाएंगे, इस बात का ध्यान रखें। तो इसे फ्राई करने के लिए आपको सिर्फ एक से डेढ़ मिनट ही लगेगा पूरे बिस्किट फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए, अब हम बिस्किट को टर्न करते हैं, फ्लिप करते हैं और इस पर बहुत अच्छा कलर आ चुका है। दूसरे साइड भी हमने आधा मिनट ही इसे फ्राई किया है और जैसे ही ये फ्राई हो जाएंगे हमें निकाल लेना है। देखिए दोस्तों, बिस्किट ने घी एब्जॉर्ब कर लिया है, इसीलिए आपको घी का ही इस्तेमाल करना है इस मिठाई को बनाने के लिए। अब दूसरे बैच के बिस्किट भी हमने फ्राई कर लिए हैं और इसे हम निकाल लेते हैं। तो दोस्तों, जैसे हम इसे फ्राई करते हैं ना, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं, लेकिन ठंडे होने के बाद ये काफ़ी क्रिस्पी हो जाते हैं। तो अगर आपके पास लेफ़्ट ओवर या फिर सिले हुए बिस्किट हैं तब भी आप ले सकते हैं। और ठंडे होने के बाद हमें इसे पीस लेना है। गरम में पीसेंगे तो देखिए सारा घी अलग हो जाता है, लेकिन कोई कोई बात नहीं, क्योंकि अब हमें इसकी मिठाई ही बनाना है। ठंडे होने के बाद इसका जो टेक्सचर है वो दरदरा होता है। तो इसे पीस लेने के बाद सेम पैन में हमें वन फोर्थ कप शक्कर और वन फोर्थ कप पानी डालना है और इसे हमें अच्छे से पकाना है एक तार की चाशनी होने तक। तो दोस्तों, जैसे इसमें बड़े-बड़े बबल्स आने लगेंगे तो आप समझ जाइएगा कि चाशनी तैयार है। फिर भी अगर आपको चेक करना हो तो आप दो उंगलियों के बीच में इसे इस तरीके से चेक कर सकते हैं। जैसे आप उंगली पे चेक करेंगे तो आपको एक तार दिखेगा। अब इसमें डालना है हमें वन फोर्थ कप दूध और आधा cup milk powder. Milk powder डालने से इसमें खोवे जैसा या मावे जैसा टेस्ट आएगा, लेकिन अगर आपके पास Milk powder नहीं है तो इसके बिना भी ये मिठाई बन जाती है, या फिर इसे कम Milk powder डालकर भी आप बना सकते हैं। अच्छे से मिलाने के बाद इसमें हमें ये बिस्किट का जो क्रम है, जो पिसे हुए बिस्किट है, वो डाल देने हैं और फिर इसमें स्वाद के लिए डालना है आधा चम्मच इलायची का पाउडर और बस अब हमें इसे पकाना है। तो अब जैसे जैसे आप इसे मिलाते जाएंगे ना, बिल्कुल ये गाढ़ा टेक्सचर इसका होने लगेगा, मतलब मिठाई जैसा इसका मिश्रण तैयार हो जाएगा। और इसे मिक्स करते वक्त पाँच से सात मिनट ही लगते हैं ये मिश्रण रेडी होने के लिए। ये देखिए दोस्तों, अब कढ़ाई को ये छोड़ने लगा है। तो चलिए अब इसे सेट करने के लिए रखते हैं। तो एक टिन ले लीजिए, केक का टिन ले सकते हैं और इसके अंदर आप बटर पेपर या फिर इस तरीके से प्लास्टिक का मोटा पेपर लगा दीजिए। इस तरीके से पेपर लगाने से मिठाई आसानी से टिन से बाहर निकल जाती है और अगर आपके पास बटर पेपर या बेकिंग पेपर है तो आप ले सकते हैं। मेरे पास है, फिर भी मैंने प्लास्टिक का पेपर लिया है क्योंकि हर घर में बेकिंग पेपर या बटर पेपर नहीं होता है। इसके ऊपर आपको हल्का घी लगाकर मिठाई का मिश्रण डालना है और इसे अच्छे से फैलाना है। तो इसे आप स्पैचुला से या फिर कोई कटोरी से फैलाएंगे तो ये बहुत अच्छे से फैलेगा, बिल्कुल अच्छे से मिठाई का जो ऊपर का सरफेस है वो सेट हो जाएगा। और इसे दो घंटे के लिए हमें ठंडा करना है। दो घंटे के बाद ये अच्छे से सेट हो जाएगी और फिर इसे हमें टिन से अलग कर लेना है। ये देखिए, प्लास्टिक का पेपर लगाया था, इसके लिए कितने आसानी से ये अलग हो चुका है और प्लास्टिक का पेपर हर घर में होता है। इसके ऊपर आपको चांदी का वर्क या फिर ड्राई फ्रूट लगाकर गार्निश करना है और इसे कट करना है। तो आज तो मैं इसका बर्फ़ी का शेप दे रही हूँ, लेकिन आप इसकी डायमंड शेप या फिर इसका पेड़ा या फिर इसके लड्डू कुछ भी बना सकते हैं। और जैसे हम इसे काट रहे हैं, आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट इसके पीसेस हो रहे हैं। बहुत ही क्लीन, बिल्कुल बर्फ़ी जैसे पीसेस बन रहे हैं और कट होने के बाद किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये बिस्किट की बनी मिठाई है। इसके ऊपर हमने पिस्ता की कतरन लगा दी है और अब देखिए दोस्तों, मिठाई जैसे हम निकाल रहे हैं, आप देख सकते हैं कितनी शानदार इसके पीसेस बने हैं। तो दोस्तों, जैसे आप इसे आपके मेहमानों को खिलाएंगे तो पता ही नहीं चलेगा कि ये बिस्किट से बनी है, क्योंकि इसमें घी का और फ्राई किए हुए बिस्किट का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो बर्फ़ी तो तैयार हो चुकी है, चलिए इसे तोड़कर दिखाते हैं कि अंदर से ये कैसे दिख रही है। तो दोस्तों, यहाँ पर जैसे हम इसे कट करेंगे ना, तो आपको लगेगा कि ये बिल्कुल मावे की chocolate Burfi बनी है, लेकिन दोस्तों ये सिंपल दस रुपये वाले पार्ले जी बिस्किट से बनी है, जो बनाने में बहुत आसान है, कम मेहनत में और कम सामग्री में बनकर तैयार होती है।
अगर घर पर रोटी या चपाती बच जाए तो हमें इसे ग्राइंडर जार में डाल देना है और इसे पीस लेना है। जैसे हम घर पर ब्रेड क्रम्ब बनाते हैं, बिल्कुल इसी तरीके से हमें रोटी के क्रम्स बनाने हैं। अब देखिए, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और घर पर आप जब भी कोई आलू के कटलेट या आलू का कोई भी स्नैक्स बनाते हैं उसे आपको स्लरी में डिप करके इस रोटी के क्रम के ऊपर अच्छे से फोल्ड करना है और इसे फ्राई करना है। ये फ्राई करने के बाद बहुत ही ज़्यादा करारे, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो जाते हैं। और रोटी का ये यूनिक तरीका आपको कैसे लगा हमें ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही अगर आपके पास भी कोई यूनिक टिप्स हो तो हमें ज़रूर शेयर करिएगा। तो कैसे लगी आज की ये रोटी वाली ट्रिक? अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।